Hello students, welcome to this channel. तो इस वीडियो के अंदर हम कंप्लीट करने वाले हैं अपना टॉपिक थर्मोडायनेमिक्स। ये थर्मोडायनेमिक्स काफ़ी स्टूडेंट्स को डिफ़िकल्ट टॉपिक लगता है, तो आज की इस वीडियो के अंदर हम थर्मोडायनेमिक्स को कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे 1 से 1.5 घंटे के अंदर। जितने भी हमारे पीजीटी एग्जाम्स हैं, ठीक है, HTET PGT हो गया या Master cadre हो गया हमारा, जितने भी टीचिंग के एग्ज़ाम्स हैं उन सब के लिए आपको ये वाला थर्मोडायनेमिक्स का सेशन काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है, जिसके अंदर हम क्या करेंगे, कंप्लीट कॉन्सेप्ट्स को सीखेंगे और साथ साथ उनके बेस्ड क्वेश्चंस को भी क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। देखो, चीज़ें थोड़ी सी शॉर्ट वे में होगी because हमने 1 से 1.5 घंटे में इस टॉपिक को क्या करना है, कंप्लीट करना है। तो अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद अपना जो फीडबैक है कमेंट्स के रूप में कमेंट सेक्शन के अंदर क्या कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। चलो स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा आप लोग का टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, पूरा फ्रूटफुल सेशन होगा, सारे फॉर्मूलाज आपको क्या हो जाएंगे, याद हो जाएंगे। तो थर्मोडायनेमिक्स देखो, नाम से क्लियर है, थर्मो मतलब होता है हीट, डायनेमिक्स मतलब होता है मोशन। मतलब जब हमारे पास जो हीट होती है वो मोशन में होती है, हीट मोशन में होती है, तब हम क्या कर रहे हैं, थर्मोडायनेमिक्स को स्टडी करते हैं। जब हीट हमारे पास मोशन होगी तो हीट का बेसिकली क्या होगा, ट्रांसफ़र होगा, ये हीट का ट्रांसफ़र होगा। तो थर्मोडायनेमिक्स में हमने बहुत सारे पैरामीटर्स को स्टडी करना है जो हमारे हीट से क्या होते हैं, रिलेटेड होते हैं। हीट बोल दो, एनर्जी बोल दो, मतलब इस टॉपिक में जो हमारा कंसर्न होगा वो जो होगा, हमारा कंसर्न होगा एनर्जी के साथ होगा, ठीक है। इसमें हम वेरियस फॉर्म्स ऑफ एनर्जीज को डिस्कस करेंगे, वेरियस फॉर्म्स ऑफ एनर्जीज, ठीक है। अब हम काफ़ी टाइप्स की एनर्जीज को क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर। उसके बाद देखो, जब भी हम थर्मोडायनेमिक्स स्टडी करते हैं तब हमारे पास दो डेफिनेशंस आती हैं, एक होता है सिस्टम और एक होता है सराउंडिंग। देखो सिस्टम और सराउंडिंग में क्या होता है, जैसे आप लोग थर्मोडायनेमिक्स स्टडी कर रहे हो, किसी चीज़ को स्टडी कर रहे हो, सपोज करो एक कंटेनर आपके पास, अब कंटेनर के अंदर कोई गैस फिल कर दिया है, तो कंटेनर के अंदर आपने गैस फिल कर दिया है, तो आप गैस के ऊपर कुछ कंडीशंस लगा रहे हो, गैस का टेम्परेचर नोट कर रहे हो, गैस का वॉल्यूम काउंट कर रहे हो, या गैस के ऊपर प्रेशर इंक्रीज करके आप देख रहे हो क्या इफेक्ट आ रहा है। मतलब आप गैस को क्या कर रहे हो, स्टडी कर रहे हो, इस कंटेनर के अंदर जो गैस प्रेजेंट है उसको स्टडी कर रहे हो। तो जिस चीज़ को आप स्टडी कर रहे हो उस पार्ट को हम क्या बोलते हैं, सिस्टम बोलते हैं। तो सिस्टम क्या होता है, जिस पार्ट को हम क्या करते हैं, स्टडी करते हैं, मतलब वो वाला पार्ट जो हम स्टडी करते हैं। उसके अलावा बाकी यूनिवर्स में, ये उसके अलावा बाकी यूनिवर्स में जो भी कुछ है हमारे लिए सराउंडिंग है। जिस चीज़ को हम स्टडी कर रहे हैं वो हमारे लिए सिस्टम हो गया, बाकी सब हमारे लिए क्या है, सराउंडिंग है। तो यहाँ पे सराउंडिंग क्या हो गया? जो भी चीज़ सिस्टम के अलावा है उसको हम बोलते हैं क्या? सराउंडिंग। तो एक्सेप्ट सिस्टम, बाकी सब कुछ क्या होता है हमारे लिए? सराउंडिंग होता है। ये सभी को क्लियर है। तो यहाँ से हम एक बात बोलते हैं कि जो यूनिवर्स है उसमें दो चीज़ें होती हैं, एक होता है सिस्टम जिसको हम स्टडी कर रहे हैं, और बाकी का जो पार्ट है उसको हम बोल देते हैं सराउंडिंग। तो ये सिंपल सा हमारे पास मीनिंग होता है सिस्टम और सराउंडिंग का, जो सभी को पता होगा। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ सिस्टम की। तीन तरह के सिस्टम होते हैं हमारे पास, एक होता है ओपन सिस्टम, एक होता है क्लोज सिस्टम और एक होता है आइसोलेटेड सिस्टम। तो हमारे पास जो सिस्टम होते हैं वो तीन तरह के होते हैं। ओपन सिस्टम हो गया, एक होता है क्लोज सिस्टम और एक होता है हमारे पास आइसोलेटेड सिस्टम। ओपन सिस्टम क्या होता है? जब हमारे पास एनर्जी का भी एक्सचेंज हो, मतलब एनर्जी भी डाउन हो या कम हो या इंक्रीज हो, और अमाउंट में अंदर भी चेंज आए, मास का भी क्या हो, चेंज हो। जैसे कोई चीज़ हमने ओपन कंटेनर के अंदर रख दी, जैसे ये कप के अंदर चाय रख दी मैंने, फिर जब पानी रख दिया उबाल के, तो आपको पता है वाटर के वेपर्स बनेंगे तो उड़ जाएगा, मास भी तो कम होगा ना, मैटर भी कम होगा। उसके अलावा एनर्जी तो लॉस हो ही रही है, कुछ टाइम बाद पानी या चाय ठंडी हो जाती है, तो यहाँ पे एनर्जी का भी लॉस हो रहा है। तो ओपन सिस्टम क्या होता है? ओपन सिस्टम में हमारे पास एनर्जी का भी एक्सचेंज होगा और मास का भी, मास बोल दो या मैटर बोल दो, दोनों का क्या होगा, एक्सचेंज होगा। अब देखो मैंने इसी कंटेनर को ढक्कन से ढक दिया, ये इसी कंटेनर को क्लोज कर दिया। अब मुझे पता है कोई भी मैटर का चेंज नहीं होने वाला, जितना पानी था उतना ही रहेगा, क्योंकि पानी हम बाहर जाने नहीं दे रहे, वेपर्स की फॉर्म में बाहर जाने नहीं दे रहे। तो इसीलिए यहाँ पे मैटर का एक्सचेंज तो नहीं होगा, बट एनर्जी तो, चाहे आप चाय को ढक के रख दो, चाय ठंडी तो हो जाती है, because यहाँ पे एनर्जी का एक्सचेंज हो जाता है। तो क्लोज सिस्टम क्या होता है, इसमें एनर्जी एक्सचेंज हो बट मैटर का एक्सचेंज ना हो। थर्ड होता है हमारे पास आइसोलेटेड सिस्टम। आइसोलेटेड सिस्टम का क्या मतलब होता है, जब हमारे पास ना ही एनर्जी का लॉस हो ना ही मैटर का। जैसे हम थर्मस के अंदर चाय रख देते हैं तो उससे क्या रहता है, चाय गर्म भी रहती है बट एंड उसमें कोई चाय की कमी भी नहीं आती, मतलब मैटर का भी कोई लॉस नहीं होता। बट परफेक्टली कोई आइसोलेटेड सिस्टम एग्जिस्ट नहीं करता। अगर अच्छी थर्मस हुई तो मैक्सिमम 24 घंटे रख लेगी गर्म, उसके बाद तो फिर भी ठंडी हो जाएगी। तो कोई भी परफेक्टली आइसोलेटेड सिस्टम एग्जिस्ट नहीं करता। तो परफेक्टली कोई भी हमारे पास आइसोलेटेड सिस्टम एग्जिस्ट नहीं करता। ये जो परफेक्टली हमारे पास कोई आइसोलेटेड सिस्टम एग्जिस्ट नहीं करता। अगर आपसे पूछा जाए आइसोलेटेड सिस्टम का बेस्ट एग्जांपल बताओ जिसमें एनर्जी का भी एक्सचेंज ना हो, मैटर का भी एक्सचेंज ना हो, तो जो इसका बेस्ट एग्जांपल होता है वो होता है यूनिवर्स। जो आइसोलेटेड सिस्टम का बेस्ट एग्जाम्पल होता है वो क्या होता है? यूनिवर्स। यूनिवर्स में जो है वो है ना, उसमें एनर्जी को हम क्रिएट कर सकते हैं ना ही मैटर को, because सब कुछ यूनिवर्स के अंदर है। तो यूनिवर्स के अंदर ना तो मैटर का एक्सचेंज होगा ना ही एनर्जी का एक्सचेंज होगा। क्लियर है? उसके अलावा अगर आप हम बात करें ह्यूमन बॉडी की, ह्यूमन बॉडी किस तरह का एग्जाम्पल है? देखो हमारी एनर्जी भी, जैसे मैं अभी बोल रहा हूँ तो मेरी एनर्जी भी लॉस हो रही है काफ़ी ज़्यादा, और हम बॉडी के में क्या होता है, कई चीज़ें बाहर निकालते हैं, कई चीज़ें इंटेक करते हैं, ठीक है ना, फूड के रूप में हम इंटेक करते हैं, तो मैटर का भी एक्सचेंज हो रहा है। तो जो ह्यूमन बॉडी होती है हमारी, वो एग्जाम्पल होती है ओपन सिस्टम का। जो हमारी ह्यूमन बॉडी होती है वो किस तरह का सिस्टम होता है? ओपन सिस्टम होता है। नेक्स्ट देखो स्टूडेंट्स, हमारे पास क्या होते हैं, कुछ हम यूज़ करते हैं टर्म्स जिनका हम बोलते हैं थर्मोडायनेमिक वेरिएबल्स। ये थर्मोडायनेमिक वेरिएबल्स क्या होते हैं? देखो थर्मोडायनेमिक वेरिएबल्स क्या होते हैं, जैसे अगर हमने एक गैस को फिल कर दिया कंटेनर के अंदर, अब गैस की कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ को हम मेजर करेंगे, उसका प्रेशर, टेम्परेचर, वॉल्यूम, उसकी इंथैल्पी, मतलब जो भी चीज़ें हम मेजर कर सकते हैं उनको हम बोलते हैं क्या, थर्मोडायनेमिक वेरिएबल्स। मतलब किसी सिस्टम को डिफाइन करने के लिए जो वेरिएबल्स रिक्वायर्ड होते हैं, लाइक प्रेशर हो गया, टेम्परेचर, ये volume, number of moles, enthalpy पढ़ेंगे आगे, इंटरनल एनर्जी, ये सब क्या होता है अभी डिटेल में पढ़ेंगे। उसके बाद देखो एक हम टर्म यूज़ करते हैं प्रोसेस। ये प्रोसेस का क्या मीनिंग हुआ, जब हम एक स्टेज से दूसरी स्टेट पर जाएंगे, जैसे पहले ए था बाद में बी हो गया, जब हम एक स्टेट से दूसरी स्टेट पे जाते हैं उसको हम बोलते हैं क्या, प्रोसेस। अब प्रोसेस होता क्या है, सपोज करो इनिशियली प्रेशर था P1, volume था V1, बाद में होगा प्रेशर P2, volume होगा V2। मतलब जब प्रेशर और वॉल्यूम कोई कंडीशन चेंज होती है तो उस चीज़ को हम बोलते हैं क्या, प्रेशर। जैसे हमने एक कंटेनर है, एक कंटेनर के अंदर गैस फिल की गई है, इसको थोड़ा सा हीट देना चालू कर दिया तो वो भी एक तरह का प्रोसेस है। Because जब हम हीट देनी चालू करेंगे प्रेशर चेंज होगा, वॉल्यूम चेंज होगा, तो टेम्परेचर चेंज होगा, तो वो भी एक क्या है, प्रोसेस है। तो प्रोसेस का क्या मीनिंग होता है हमारे पास, जब हमारे पास कोई पैरामीटर जो होता है चेंज होता है। उसके बाद देखो प्रोसेस दो तरह का होता है, एक होता है ओपन प्रोसेस और एक होता है हमारे पास साइक्लिक प्रोसेस। ओपन प्रोसेस का क्या मतलब है, जैसे हम ए से बी किया हमने पहले कोई प्रोसेस, मतलब कोई चेंज किया, फिर बी से सी गए, क्लियर है। तो इस तरह का सिस्टम जिसमें कोई चेंज नहीं बन रही, इसको हम बोलते हैं ओपन प्रोसेस।
और दूसरा होता है हमारे पास साइक्लिक प्रोसेस। साइक्लिक प्रोसेस में क्या होता है, जैसे हम ए से बी गए पहले, ये एक प्रोसेस हो गया, फिर हम बी से सी गए, ये दूसरा प्रोसेस हो गया। अब हम फिर से सी से के आगे ए पे आ गए, मतलब जब इनिशियल और फाइनल पॉइंट क्या हो, सेम हो, उस तरह के प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, साइक्लिक प्रोसेस बोलते हैं। साइक्लिक प्रोसेस क्या होता है, जब हम एक से ज़्यादा प्रोसेस के थ्रू जाते हैं और इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट क्या हो जाए, सेम हो जाए। ओपन प्रोसेस में क्या होता है, इनिशियल एंड फाइनल जो पॉइंट्स है वो सेम नहीं होते। अब देखो कई तरह के हमारे पास प्रोसेस होते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा types of process. Types of process, ठीक है, कितने प्रकार के हमारे पास प्रोसेस होते हैं। तो एक होता है हमारे पास आइसोथर्मल प्रोसेस, आइसोथर्मल प्रोसेस। एक होता है हमारे पास एडियाबैटिक प्रोसेस, एडियाबैटिक प्रोसेस। एक होता है हमारे पास आइसोकोरिक प्रोसेस। एक होता है हमारे पास आइसोबारिक प्रोसेस, आइसोबारिक प्रोसेस। और एक होता है हमारे पास क्वासी स्टैटिक प्रोसेस। ये एक क्या होता है हमारे पास, क्वासी स्टैटिक प्रोसेस। तो ये पांच टाइप के हमारे पास बेसिक से प्रोसेस होते हैं। हम एक स्टेज से दूसरी स्टेज पे गए, अगर हमने एक स्टेज से दूसरी स्टेज पे गए और हमने हर एक पॉइंट पे टेम्परेचर को कांस्टेंट रखा, यहाँ पे भी टेम्परेचर सेम, यहाँ पे भी टेम्परेचर, अगर हर एक पॉइंट पे टेम्परेचर कांस्टेंट हो, मतलब अगर टेम्परेचर कांस्टेंट हो तो उसको हम बोलते हैं आइसोथर्मल प्रोसेस। अगर हमारे पास टेम्परेचर क्या हो, कांस्टेंट हो, तो उसको क्या बोलेंगे, आइसोथर्मल प्रोसेस। अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो टेम्परेचर में चेंज क्या आ जाएगा, जीरो, और DT भी क्या हो जाएगा, जीरो। क्लियर है। तो आइसोथर्मल में क्या होता है, टेम्परेचर कांस्टेंट। एडियाबैटिक प्रोसेस क्या होता है, वो प्रोसेस जिसमें ना ही हम कोई हीट दें ना ही कोई हीट ले, ठीक है ना, मतलब हीट एक्सचेंज कितना हो जाए, जीरो, हीट एक्सचेंज कितना हो जाए, जीरो। तो उस तरह के प्रोसेस को हम बोलते हैं एडियाबैटिक प्रोसेस। मतलब हीट को हम रिप्रेजेंट करेंगे क्यू से, तो इस प्रोसेस में क्यू क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। यहाँ पे क्यू किसको रिप्रेजेंट करता है, हीट को रिप्रेजेंट करता है। आइसोकोरिक प्रोसेस का क्या मीनिंग होता है, जब हमारे पास वॉल्यूम कांस्टेंट हो जाए, जब हमारे पास वॉल्यूम कांस्टेंट हो जाए तो उस तरह के प्रोसेस को हम बोलते हैं आइसोकोरिक प्रोसेस। तो यहाँ पे चेंज इन वॉल्यूम भी जीरो हो जाएगा and small change in volume भी जीरो हो जाएगा। देखो डेल्टा भी हम यूज़ करते हैं लार्ज चेंज को रिप्रेजेंट करने के लिए और डी यूज़ करते हैं हम स्मॉल चेंज को रिप्रेजेंट करने के लिए। उसके बाद आइसोबारिक प्रोसेस में क्या होता है, जो हमारा प्रेशर है वो कांस्टेंट हो जाता है। ये जो प्रेशर है वो कांस्टेंट हो जाता है, मतलब डेल पी की वैल्यू भी जीरो हो जाएगी और डी पी की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी।
नेक्स्ट देखो, क्वासी स्टैटिक प्रोसेस क्या होते हैं? जो प्रोसेस काफ़ी स्लोली होते हैं उनको हम बोलते हैं क्या, क्वासी स्टैटिक प्रोसेस। ठीक है, जो प्रोसेस क्या होते हैं, which occurs very slowly, which occurs very slowly, उनको हम क्या बोलते हैं, क्वासी स्टैटिक प्रोसेस बोलते हैं। और इनकी एग्जाम्पल हम पढ़ेंगे रिवर्सिबल प्रोसेस। जितने भी रिवर्सिबल प्रोसेस होंगे आगे जाके हम पढ़ेंगे वो किसकी एग्जाम्पल होंगे, क्वासी स्टैटिक प्रोसेस की एग्जाम्पल होंगे। ये प्रोसेस को डिस्कस करने के बाद स्टूडेंट्स यहाँ से आपके प्रीवियस ईयर में बन चुका है क्वेश्चन, ठीक है ना। तो शायद वहाँ पे आइसोकोरिक प्रोसेस के बारे में पूछा था आपसे, तो ये सारे प्रोसेस आप लोग को ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट देखो, हमारे पास हम फंक्शंस की बात करते हैं, ठीक है। थर्मोडायनेमिक्स के अंदर काफ़ी सारी टर्म यूज होती हैं, उनमें से एक टर्म होती है फंक्शन। ये फंक्शन हमारे पास दो तरह के होते हैं, एक होता है स्टेट फंक्शन और दूसरे होते हैं हमारे पास पाथ फंक्शन। ये एक होता है स्टेट फंक्शन और एक होता है पाथ फंक्शन। दोनों में क्या मीनिंग है? सपोज करो मैं ए स्टेट से गया दूसरी स्टेट पे, ठीक है, एक ए पॉइंट था, ए पॉइंट से मैं बी पॉइंट पे गया, ठीक है। सपोज करो ये मेरा पाथ नंबर 1 है, मैं इसके थ्रू गया, ये मेरा पाथ नंबर 2 है, इसके थ्रू गया, और ये मेरा पाथ नंबर 3 है, इसके थ्रू गया। अब अगर स्टेट फंक्शन होगा तो आप किसी भी पाथ के थ्रू जाओ, हम इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट को देखते हैं। ए हमारा क्या है, इनिशियल पॉइंट है, और जो बी है हमारा वो फाइनल पॉइंट है। अगर हमारा इनिशियल और फाइनल पॉइंट सेम है तो जो स्टेट फंक्शन की वैल्यू है वो क्या होगी, सेम होगी। ठीक है, अगर initial and final point same है तो स्टेट फंक्शन की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी। तो स्टेट फंक्शन क्या होते हैं, जो सिर्फ इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन के ऊपर डिपेंड करते हैं, कैसा पाथ फॉलो किया उसके ऊपर डिपेंड नहीं करते। तो जो स्टेट फंक्शन होते हैं वो किसके ऊपर डिपेंड करते हैं, इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट के ऊपर डिपेंड करते हैं, पाथ फॉलोड के ऊपर डिपेंड नहीं करते। और जो पाथ फंक्शन होते हैं, आप किस पाथ के थ्रू गए, ये किस पाथ के थ्रू गए उसके ऊपर डिपेंड करेंगे। मतलब अगर फर्स्ट पाथ के थ्रू गए तो पाथ फंक्शन की वैल्यू अलग होगी, सेकंड पाथ के थ्रू गए तो उसकी वैल्यू अलग होगी, थर्ड पाथ के थ्रू गए उसकी वैल्यू अलग होगी। तो पाथ फंक्शन क्या होते हैं, जो पाथ फॉलोड के ऊपर डिपेंड करते हैं, कौन से पाथ के थ्रू गए। ठीक है, इनिशियल और फाइनल पे तो डिपेंड करते ही हैं, बट साथ साथ पाथ फॉलोड के ऊपर भी क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं। तो हमारे पास दो ही पाथ फंक्शन होते हैं, एक होता है हीट एंड एक होता है वर्क। अब मुझे बताओ, ये लॉजिकल है बिल्कुल, heat and work. Heat and work क्या होता है हमारे पास, पाथ फंक्शन होते हैं। इसके अलावा बाकी सभी हमारे पास क्या होंगे, स्टेट फंक्शन होंगे। ये सिर्फ हीट एंड वर्क ही हमारे पास क्या होते हैं, पाथ फंक्शन होते हैं। अब मुझे खुद बताओ, आप ए से बी पॉइंट पे गए, तीन अलग अलग रास्तों से गए, तो आपको डेफिनेटली अलग अलग वर्क करना पड़ेगा ना, सेम वर्क तो नहीं करना पड़ेगा। और हीट भी अगर आपने ए से बी तक जाना है तो अलग अमाउंट की क्या होती है हमारे पास, रिक्वायरमेंट होती है। तो आपने बस इतना पॉइंट याद रखना है, जो हीट एंड वर्क होते हैं वो क्या होते हैं, पाथ फंक्शन।
इसके अलावा जितने भी हम टर्म्स पढ़ेंगे, कौन कौन सी टर्म्स पढ़ेंगे अब मैं उनको इंट्रोड्यूस करता हूँ। इसके अलावा हीट एंड वर्क के अलावा बाकी सारी जो हम पढ़ेंगे चीज़ें वो सब हमारे पास स्टेट फंक्शन होती हैं। लाइक हम इंटरनल एनर्जी पढ़ेंगे, इंटरनल एनर्जी को मैं डेल्टा यू से रिप्रेजेंट करूँगा, ठीक है, बेसिकली चेंज को रिप्रेजेंट करते हैं, तो इंटरनल एनर्जी को मैं यू से रिप्रेजेंट करूँगा। इंटरनल एनर्जी इस चैप्टर में यूज़ करेंगे, जिसको मैं यू से रिप्रेजेंट करूँगा। किसी किसी बुक में इसको ई से भी रिप्रेजेंट करते हैं। उसके अलावा इंथैल्पी हम पढ़ेंगे, जिसमें हम एच से रिप्रेजेंट करेंगे। गिब्स फ्री एनर्जी पढ़ेंगे, गिब्स फ्री एनर्जी जिसको हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, जी से रिप्रेजेंट करेंगे। उसके अलावा हम पढ़ेंगे इंट्रॉपी, इंट्रॉपी जिसको हम क्या पढ़ेंगे, एस से रिप्रेजेंट करेंगे। क्लियर है? तो ऐसे ऐसे हम क्या पढ़ेंगे, टर्म्स को डिस्कस करेंगे इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर। तो जो बाकी सारी टर्म्स हैं, ठीक है, हीट एंड वर्क के अलावा जो भी हमारे पास टर्म्स आएंगी वो सभी क्या होंगी, स्टेट फंक्शन होगी। अब देखो स्टेट फंक्शन क्या मतलब है। अगर यहाँ पे इंटरनल एनर्जी क्या है, U1 है, यहाँ पे इंटरनल एनर्जी सपोज करो U2, तो जो चेंज इन डेल्टा U होगा, ठीक है, डेल्टा U मतलब चेंज इन इंटरनल एनर्जी, वो हमेशा ही क्या होगा, फाइनल माइनस इनिशियल। वो किसके इक्वल होगा, फाइनल माइनस इनिशियल के। मतलब आप चाहे पाथ 1 के थ्रू जाओ, चाहे पाथ 2 के थ्रू जाओ, चाहे पाथ 3 के थ्रू जाओ, मतलब जो इंटरनल एनर्जी है वो तीनों पाथ के थ्रू क्या रहेगी, सेम रहेगी, because हमारा इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट क्या है, सेम है। तो जो भी हमारे पास स्टेट फंक्शंस होते हैं वो इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन के ऊपर डिपेंड करते हैं, उसके अलावा पाथ फॉलोड के ऊपर वो डिपेंड नहीं करते। और जो पाथ फंक्शन होते हैं दो ही होते हैं हमारे पास, हीट एंड वर्क। उसके अलावा जो भी हम टर्म्स पढ़ेंगे वो सभी हमारे पास क्या होंगी, स्टेट फंक्शन होंगी। नेक्स्ट देखो स्टूडेंट्स, जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, इसके ऊपर आप स्टार मार्क कर लो, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। टाइप्स ऑफ माइक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज़। देखो दो तरह की हम प्रॉपर्टीज़ की बात करते हैं, एक होती है इंटेंसिव प्रॉपर्टीज़ और दूसरी होती है एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़। इंटेंसिव से याद रखना इंडिपेंडेंट। इंटेंसिव प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, जो इंडिपेंडेंट होती है किससे, अमाउंट से। अमाउंट से जब मास से क्या होती है, इंडिपेंडेंट होती है। मतलब कितना भी मास ले लो इनकी वैल्यू क्या रहेगी, सेम रहेगी। उस तरह की प्रॉपर्टीज़ को हम बोलते हैं इंटेंसिव प्रॉपर्टीज़। जो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो मास के ऊपर डिपेंड करती है, मतलब अमाउंट के ऊपर क्या करती हैं, डिपेंड करती हैं। अब ये क्या मीनिंग हुआ मैं समझाता हूँ आपको। जैसे देखो, इसके लिए मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूँ, एग्जाम्पल के थ्रू आपको सारी एग्जाम्पल क्लियर हो जाएंगी। जैसे मेरे पास एक कंटेनर है, एक कंटेनर है, इसके अंदर नंबर ऑफ मोल सपोज करो एन, मास है सपोज करो एम, इसकी सपोज कर लो टेम्परेचर है टी, ठीक है, प्रेशर है P, उसके अलावा वॉल्यूम है V, ठीक है, और मोलैरिटी है M। अब मुझे बताओ, मैंने इस कंटेनर को हाफ कर दिया, ये मेरे पास पूरा कंटेनर था, ये जिसका, ठीक है, इसको मैंने हाफ कर दिया, ठीक है, इस कंटेनर को मैंने क्या कर दिया, हाफ कर दिया। ये एक कंटेनर था उसमें ये सब कुछ प्रेजेंट है, तो मैंने कंटेनर को हाफ कर दिया। अब कंटेनर को हाफ करने पे क्या मोल्स हाफ हो जाएंगे? बिल्कुल हो जाएंगे। पहले, ठीक है ना, पूरे कंटेनर में n moles थे, अब हमने कंटेनर को हाफ मोल कर दिया तो दोनों तरफ क्या रह जाएंगे, n/2 moles रह जाएंगे, n/2 moles. मतलब जो मोल्स होते हैं वो अमाउंट के ऊपर डिपेंड कर रहे हैं, ठीक है, मोल्स हैं जो वो अमाउंट के ऊपर क्या कर रहे हैं, डिपेंड कर रहे हैं, इसलिए मोल्स क्या होंगे, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज होंगे। तो जो भी अमाउंट के ऊपर वैल्यू डिपेंड कर रही है, अमाउंट वेरी करने से वो प्रॉपर्टी वेरी हो रही है, उनको हम बोलते हैं क्या, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज। क्या मास हाफ हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा, मास भी m/2 हो जाएगा, तो मास भी क्या हो जाएगा, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। टेम्परेचर क्या हाफ हो जाएगा? अब मुझे एक बात बताओ, एक रोड को गर्म कर लो, ये पूरी रोड को गर्म कर लो काफ़ी एक टेम्परेचर पे, सपोज करो आपने 100 डिग्री सेल्सियस तक रोड को गर्म कर दिया, अब रोड को बीच में से तोड़ दो, क्या इसका टेम्परेचर T/2, इसका टेम्परेचर T/2 होगा? नहीं होगा। आप दोनों रोड्स को टच कर लेना, जितना टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस था रोड का, तब भी तोड़ने के बाद भी 100 रहेगा। तो it means temperature है जो अमाउंट के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा। तो टेम्परेचर किस तरह की प्रॉपर्टी हो गया? टेम्परेचर हमारे पास इंटेंसिव प्रॉपर्टी हो गया, ये अमाउंट के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा, तो ये किस तरह की प्रॉपर्टी है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी है। अब टेम्परेचर में कौन कौन सी टर्म आ जाती हैं? टेम्परेचर में बॉइलिंग पॉइंट आ जाएगा, मेल्टिंग पॉइंट आ जाएगा, तो वो भी क्या हो जाएंगी, इंटेंसिव प्रॉपर्टीज हो जाएंगी। तो वो भी क्या हो जाएंगी हमारे पास, लाइक टेम्परेचर में बॉइलिंग पॉइंट हो गया, मेल्टिंग पॉइंट हो गया, ये सब प्रॉपर्टीज़ क्या होंगी, इंटेंसिव प्रॉपर्टीज़ होंगी, इंटेंसिव प्रॉपर्टीज़ होंगी। उसके अलावा प्रेशर, ठीक है, प्रेशर भी सेम ही लगेगा, ठीक है ना, प्रेशर भी P ही रहेगा, ठीक है, टेम्परेचर भी T ही रहेगा, मतलब प्रेशर भी एक क्या होती है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है। वॉल्यूम तो बिल्कुल हाफ हो जाएगा, वॉल्यूम तो बिल्कुल हाफ हो जाएगा। यहाँ पे कैपिटल एम क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, मोलैरिटी को। मोलैरिटी भी एम ही रहेगी, मोलैरिटी चेंज नहीं होगी। क्यों नहीं चेंज होगी? देखो मोलैरिटी क्या होती है, एक कंसंट्रेशन टर्म होती है। जैसे आपका एक पानी है, पानी में आपने शुगर डाल दिया, तो इस सोल्यूशन की कितनी मिठास है, कितनी उसकी कंसंट्रेशन है, उसी को हम क्या बोलते हैं, उसकी कंसंट्रेशन। अब देखो अगर आपने चाहे एक चम्मच ले लो इससे, चाहे पूरा आप पी जाओ, मिठास तो उतनी ही रहेगी ना, चाहे कंटेनर को हाफ कर दो, जितना हमारे पास मोलैरिटी बन चुकी है सोल्यूशन की वो क्या रहेगी, सेम रहेगी। कंटेनर को हाफ करने पे जब कुछ भी चेंज कर दो, तो इसलिए जो मोलैरिटी होती है वो भी क्या होती है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है। तो मैं आपको लिस्ट देता हूँ, वो आपने एक दो बार प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। देखो मैंने लॉजिक आपको समझा दिया, कैसे हम इंटेंसिव और एक्सटेंसिव को डिसाइड करते हैं। अब इनकी जो लिस्ट है वो हमने क्या कर लेनी है, याद कर लेनी है। तो देखो पहले हम बना लेते हैं लिस्ट ऑफ एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़, या आप भी साथ साथ बना लेना। एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ की हम लिस्ट बना लेते हैं। देखो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ में मास क्या होगा, एक्सटेंसिव होगा, मास ये मोल्स भी एक्सटेंसिव होंगे, ये वॉल्यूम भी हमारे पास क्या होगा, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होगा। और जितनी भी एनर्जी टर्म्स होती हैं, ठीक है, जितनी भी हमारे पास क्या होती हैं, एनर्जी टर्म्स होती हैं, ऑल एनर्जी टर्म्स, ये ऑल एनर्जी टर्म्स क्या होती है हमारे पास, एक्सटेंसिव होती हैं। कैसे होती हैं, जैसे देखो मेरे पास कुछ एनर्जी है मेरी, ठीक है, मैं बोल रहा हूँ एनर्जी लूज हो रही है। अब देखो मैं कुछ खाऊंगा, ठीक है, कुछ खाना खाऊंगा तो मेरी एनर्जी बढ़ेगी, कम खाना खाऊंगा तो कम एनर्जी इंक्रीज होगी। तो एनर्जी जो है, कितना खाना खा रहा हूँ मैं उसके ऊपर डिपेंड कर रही है ना, मतलब अमाउंट के ऊपर डिपेंड कर रही है। इसलिए जितनी भी एनर्जी टर्म्स होती हैं वो सारी क्या होती हैं, एक्सटेंसिव होती हैं। चाहे आप इंटरनल एनर्जी की बात कर लो, इंथैल्पी की बात कर लो, गिब्स फ्री एनर्जी की बात कर लो, उसके अलावा हमारे पास, ठीक है, जो भी एनर्जी टर्म्स आएंगी वो सारी क्या होती हैं, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ होती हैं। उसके अलावा जो हमें डिस्कस करना है, एक होता है heat capacity. Heat capacity भी हमारे पास क्या होती है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है। देखो हीट कैपेसिटी का क्या मीनिंग होता है, अगर कोई सब्सटेंस है, एम सब्सटेंस है, एम सब्सटेंस का टेम्परेचर हमने, ठीक है, टेम्परेचर हमने सपोज करो इसका टी टेम्परेचर है, इसका टेम्परेचर हमने 1 डिग्री सेल्सियस से क्या करना है, इंक्रीज करना है। जो हमें हीट देनी पड़ेगी टेम्परेचर को 1 डिग्री सेल्सियस से इंक्रीज करने के लिए, जो हमें हीट देनी पड़ेगी उसको हम बोलते हैं हीट कैपेसिटी। तो यहाँ पे मास कितना भी हो सकता है, मास 1 ग्राम भी हो सकता है, 10 ग्राम भी हो सकता है, 100 ग्राम भी हो सकता है। तो हीट कैपेसिटी मास के ऊपर क्या करेगी, डिपेंड करेगी। क्लियर है। तो जो हीट कैपेसिटी होती है वो हमारे पास एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है, because हमने किसी मास को 1 डिग्री सेल्सियस से क्या करना है, इंक्रीज करना है। अब मास की वैल्यू हमारे पास कुछ भी हो सकती है, कितना भी हम मास ले सकते हैं। उसके अलावा हमारे पास सरफेस एरिया, ये एरिया तो पता है आपको आधा हो जाएगा, आधा करने पे, तो एरिया भी किसके ऊपर डिपेंड करेगा, अमाउंट के ऊपर डिपेंड करेगा। उसके अलावा फोर्स, ये फोर्स भी हमारे पास क्या होती है, एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है। तो यहाँ पे कुछ लिस्ट थी हमारे पास एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ की। इसके अलावा हम डिस्कस करते हैं इंटेंसिव प्रॉपर्टीज़ को। ये अब हम डिस्कस करते हैं list of intensive properties. Intensive properties कौन सी होती हैं? इंटेंसिव प्रॉपर्टीज़ मतलब जो अमाउंट के ऊपर डिपेंड ना करें। Intensive properties, तो इंटेंसिव प्रॉपर्टीज में सबसे पहले आता है हमारे पास टेम्परेचर। तो टेम्परेचर आ गया, टेम्परेचर के साथ बॉइलिंग पॉइंट भी आ जाएगा और मेल्टिंग पॉइंट भी आ जाएगा। उसके अलावा हमारे पास जो मोलैरिटी होती है, जो कंसंट्रेशन टर्म्स होते हैं, मोलैरिटी हो गया, मोलैलिटी हो गया। इन जनरल मैं लिख देता हूँ कंसंट्रेशन टर्म्स। ये कंसंट्रेशन टर्म्स जो होती है हमारे पास वो क्या होती हैं, इंटेंसिव प्रॉपर्टीज़ होती हैं। उसके अलावा जो हमारा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है, ई सेल यूज़ करते हैं हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। तो जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता है ये भी हमारे पास एक इंटेंसिव प्रॉपर्टी होता है। उसके अलावा हमने ध्यान रखना है एक जो टर्म होती है हमारे पास डेंसिटी, ठीक है ना। डेंसिटी भी क्या होती है, फिक्स होती है। डेंसिटी भी हमारे पास क्या है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है। उसके अलावा फिफ्थ पॉइंट जो आपको ध्यान रखना है, एक टर्म यूज़ करते हैं specific heat capacity. Specific heat capacity क्या मीनिंग होता है इनका समझाता हूँ। और एक होती है हमारे पास मोलर हीट कैपेसिटी। देखो लेफ्ट में हमने क्या लिखा था, एक्सटेंसिव में हमने लिखा था हीट कैपेसिटी। अब इंटेंसिव में क्या लिख रहा हूँ, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी और मोलर हीट कैपेसिटी। अब स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या होती है, अगर हमने 1 ग्राम सब्सटेंस को, ये 1 ग्राम सब्सटेंस लिया, उसका टेम्परेचर मैंने 1 डिग्री सेल्सियस से इंक्रीज करना है। 1 ग्राम सब्सटेंस को मैंने 1 डिग्री सेल्सियस उसका टेम्परेचर इंक्रीज करना है, तो जो हीट देनी पड़ेगी उसको बोलते हैं स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। अब इसमें हमने मास को फिक्स कर दिया कि मास हमने 1 ग्राम ही लेना है, तो मास को अगर फिक्स कर दिया तो मास की क्या हो जाएगी, इंडिपेंडेंट, मतलब अमाउंट के ऊपर अब ये डिपेंड नहीं कर रही, because हमने अमाउंट को फिक्स कर दिया, इसलिए ये हमारे पास क्या हो जाती है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी। उसके अलावा मोलर हीट कैपेसिटी में क्या होता है, हमने 1 मोल सब्सटेंस लेना होता है, 1 मोल सब्सटेंस को 1 डिग्री सेल्सियस से उसका टेम्परेचर इंक्रीज करने के लिए जो हीट देनी पड़ती है उसको हम बोलते हैं मोलर हीट कैपेसिटी। तो इसमें भी हमने 1 मोल अमाउंट को फिक्स कर दिया, इसलिए ये भी क्या होती है हमारे पास, इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है। उसके बाद देखो नेक्स्ट पॉइंट, अगर दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ हैं, अगर दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ हैं उनका हम रेशियो ले लें तो वो हमारे पास क्या बन जाती है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी बन जाती है। अगर हम दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ का सम डिवाइड ले लें तो वो क्या बन जाती है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी बनती है। कैसे बनती है, एग्जाम्पल के थ्रू डिस्कस करते हैं कैसे बनती है हमारे पास, ये एग्जाम्पल के थ्रू हम कवर कर लेते हैं। जैसे देखो मेरे पास है मोलैरिटी, मोलैरिटी क्या होती है? ऊपर लेते हैं number of moles of solute, नीचे लेते हैं वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन, ऊपर लेते हैं number of moles of solute, नीचे हम लेते हैं volume of solution in litres. अब सपोज करो मैं उस कंटेनर को हाफ कर रहा हूँ, तो कंटेनर को हाफ करने पे क्या होगा, नंबर ऑफ मोल्स भी हाफ हो जाएंगे और वॉल्यूम भी हाफ हो जाएगा। तो ओवरऑल देखो मोलैरिटी क्या रह जाएगी, फिर से 2 से 2 कट जाएगा, एन बाई we रह जाएगी। मतलब मोलैरिटी तो चेंज नहीं होने वाली, चाहे आप कंटेनर को हाफ कर दो मोलैरिटी तब भी सेम है। मैंने आपको लॉजिकली भी बता दिया और यहाँ से हमारा मैथमेटिकली भी क्या हो गया, प्रूफ हो गया। तो ये स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है। उसके अलावा अगर हम देखें डेंसिटी को, डेंसिटी क्या होती है हमारे पास, मास अपॉन वॉल्यूम। डेंसिटी का क्या फॉर्मूला होता है स्टूडेंट्स, मास अपॉन वॉल्यूम। अब अगर मैंने कंटेनर को सपोज करो हाफ कर दिया तो मास भी हाफ हो जाएगा और वॉल्यूम भी हाफ हो जाएगा। ओवरऑल 2 से 2 कट जाएगा, तो डेंसिटी क्या रह जाएगी, मास बाई वॉल्यूम ही रह जाएगी। मतलब दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ को जब हम डिवाइड करते हैं तो हमें क्या मिलती है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी मिलती है। तो ये कॉन्सेप्ट आपने ध्यान रखना है। इस वाले टॉपिक से भी आपके HTET के अंदर, PGT के अंदर और बहुत सारे, ठीक है, मास्टर कैडर जितने भी PGT exams हैं उनके अंदर यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो ये वाला टॉपिक हमारा क्या होता है, इंपॉर्टेंट है, और इस टॉपिक को हमने पूरा डिटेल में क्या कर लिया है, डिस्कस कर लिया है। उसके अलावा आप एक पॉइंट और ध्यान रख लेना, जो हमारे पास एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ होती है उनको हम आपस में ऐड कर सकते हैं। एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, एडिटिव नेचर की होती हैं, आर एडिटिव इन नेचर, मतलब उनको हम ऐड कर सकते हैं। और जो हमारे पास इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती हैं वो नॉन एडिटिव नेचर की होती हैं। तो इंटेंसिव जो होती है हमारे पास वो क्या होती है, नॉन एडिटिव नेचर की होती है, मतलब उनको डायरेक्टली हम ऐड नहीं कर सकते। नेक्स्ट देखो हमारा जो टॉपिक है, इसके बाद हीट एंड वर्क को हम डिस्कस करते हैं। तो जो हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है हीट एंड वर्क। देखो हीट एंड वर्क क्या होती हैं, दोनों ही एनर्जी की फॉर्म्स हैं। अगर हमारे पास एनर्जी है तो उसके साथ हीट रिलेटेड होती है, ये एनर्जी के साथ हीट रिलेटेड होती है और एनर्जी के साथ ही वर्क रिलेटेड होता है। तो दोनों क्या होती है हमारे पास, both are forms of energy. अगर हमारे पास एनर्जी है तभी हम काम कर पाएंगे ना, तभी हम वर्क कर पाएंगे। और हीट भी क्या होती है, एनर्जी की एक फॉर्म होती है। जैसे अगर हमारे पास क्या होता है, ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो ज़्यादा एनर्जी होगी। तो हीट और वर्क क्या होती हैं, दोनों को एनर्जी की फॉर्म्स हैं। अब जो हीट है वो किसके कारण होती है, एनर्जी ड्यू टू टेम्परेचर। जो एनर्जी की फॉर्म है, energy form due to temperature.
टेम्परेचर के कारण होती है हीट। और जो वर्क है एनर्जी की फॉर्म है, किसके कारण, किसी भी वर्क के कारण, ठीक है, एक्सेप्ट टेम्परेचर। ये टेम्परेचर के अलावा कोई भी फॉर्म की एनर्जी होगी टेम्परेचर के अलावा, ठीक है, उसको हम क्या बोलेंगे, वर्क बोलेंगे। तो ये सिंपल सा मीनिंग होता है हीट एंड वर्क का। और जो हीट एंड वर्क में हम देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट जो हमने पढ़नी होती है वो होती है साइन कन्वेंशन। ये हमारे जो केमिस्ट्री में साइन कन्वेंशन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। जो हमारी केमिस्ट्री में साइन कन्वेंशन है ये क्या होती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो साइन कन्वेंशन IUPAC ने डिसाइड कर रखी है, बाय IUPAC। तो साइन कन्वेंशंस को याद करने की एक ट्रिक है, सुपर ट्रिक क्या बोल रहा हूँ, हमने सिस्टम को खुश करना है, ठीक, किसको खुश करना है, सिस्टम को। मतलब अगर हम सिस्टम को हीट देंगे सिस्टम खुश होगा, या अगर सिस्टम से काम करवाएंगे, वर्क डन बाय सिस्टम, तो वो क्या होगा, नेगेटिव होगा। तो यहाँ पे देखो हमारे पास जो कन्वेंशन होती है, अगर वर्क डन बाय सिस्टम, अगर सिस्टम काम करेगा तो सिस्टम खुश होगा या नाराज़, सिस्टम को काम करना पड़ता है, तो वर्क डन बाय सिस्टम हमारे पास क्या होता है, negative. Work done on system, system के ऊपर काम किया जाएगा, वर्क डन ऑन सिस्टम, तो वो क्या होगा हमारे पास, positive. Heat given to system, हमने हीट दिया सिस्टम को, हीट गिवन टू सिस्टम, हमने सिस्टम को कुछ दिया तो वो अच्छी बात है, तो पॉजिटिव आएगा। उसके अलावा heat lost by system, heat lost by system वो क्या होगा, नेगेटिव होगा। हीट लॉस्ट बाय सिस्टम क्या होगा हमारे पास, नेगेटिव होगा। तो ये कुछ साइन कन्वेंशन होते हैं जो हमें हमेशा के लिए ध्यान रखने हैं, ठीक है। ये वाले साइन कन्वेंशन हमें ध्यान रखने हैं। ये केमिस्ट्री में हम यही साइन कन्वेंशन को फॉलो करते हैं। तो एक दो बार आप क्या करो, इनकी रीडिंग कर लो, ठीक है ना। केमिस्ट्री में हम ये वाली साइन कन्वेंशन क्या करने वाले हैं, यूज़ करने वाले हैं, तो इनको आप माइंड में फिट कर लो, because question तभी सॉल्व कर पाएंगे अगर हमें ये वाली साइन कन्वेंशंस आती होंगी। नेक्स्ट देखो हमारे पास, ठीक है, जो साइन कन्वेंशंस का प्रैक्टिकल मीनिंग है वो मैं आपको समझाता हूँ। जैसे मेरे पास एक कंटेनर है, एक कंटेनर के अंदर गैस फिल की गई है, तो हमने गैस फिल कर दिया, यहाँ पे मैंने लगा दिया पिस्टन, ठीक है। पिस्टन क्या करता है, गैस का प्रेशर है जो वो चेंज कर सकता है, मतलब गैस का जो वॉल्यूम एंड प्रेशर है वो चेंज कर सकता है। अब देखो जब मैंने प्रेशर को ऐसे पिस्टन को ऐसे प्रेस किया नीचे को, ये पिस्टन को प्रेस किया तो जो हमारा गैस फिल की गई है, कंटेनर के अंदर गैस फिल की गई है, ये हमारा सिस्टम है। और जब मैंने सिस्टम के ऊपर पिस्टन को लगाया ऐसे, ठीक है, पिस्टन को प्रेस किया, तो हम सिस्टम के ऊपर काम कर रहे हैं ना, हम सिस्टम के ऊपर क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो ये हो क्या रहा है, work done on system, work done on system.
अब अगर वर्क डन ऑन सिस्टम हो रहा है, अब जो गैस है वो अंदर जो गैस फिल की गई है वो क्या हो जाएगी, जब हम ऊपर से पिस्टन लगा रहे हैं गैस क्या हो जाएगी, कंप्रेस हो जाएगी। गैस क्या हो जाएगी, कंप्रेस हो जाएगी। गैस क्या हो जाएगी, कंप्रेस। तो हमने सिस्टम के ऊपर काम किया तो साइन कौन सा आएगा, पॉजिटिव, और उसका रिजल्ट क्या है, गैस कंप्रेस हो रही है। तो जब भी गैस कंप्रेस होगी तो हमारा वर्क का क्या साइन आएगा, पॉजिटिव। तो जब भी हमारे पास वर्क डन ऑन सिस्टम है तो ये कौन सा वर्क होगा, कंप्रेशन वर्क होगा। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि कंप्रेशन वर्क पॉजिटिव होता है या नेगेटिव। कंप्रेशन वर्क जो होता है हमारे पास वो पॉजिटिव होता है, तो इसका उल्टा जो एक्सपेंशन वर्क होगा वो क्या हो जाएगा, नेगेटिव। जो हमारे पास एक्सपेंशन वर्क होगा वो क्या हो जाएगा, नेगेटिव। इसको कैसे सोच सकते हैं, जैसे पिस्टन को मैंने रिलीज करना स्टार्ट कर दिया, ये पिस्टन को ऊपर को प्रेस करना स्टार्ट कर दिया, तो अब पिस्टन ऊपर कब होगा, जब नीचे से सिस्टम वर्क करेगा ना, जो पिस्टन है वो ऊपर कब होगा, जब नीचे से गैस इसके ऊपर प्रेशर लगाएगी। तो अब इस बार गैस काम कर रही है, मतलब सिस्टम काम कर रहा है। तो जब सिस्टम काम करेगा तो हम बोलेंगे work done by system, work done by system. अगर सिस्टम ने वर्क किया हमारे पास तो हम साइन यूज़ करते हैं नेगेटिव, और इसका रिजल्ट क्या है, सिस्टम के काम करने का रिजल्ट क्या है कि गैस क्या हो रही है, एक्सपेंड हो रही है। तो यहाँ पे क्या होगा, गैस एक्सपेंशन। तो बस मैं आपको इतना पॉइंट बताना चाह रहा हूँ, जब हम एक्सपेंशन वर्क की बात करेंगे तो वर्क का साइन नेगेटिव होता है, और जब हम कंप्रेशन की बात करेंगे, कंप्रेशन वर्क की, तब वर्क का साइन पॉजिटिव होता है। स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन होती है कि एक्सपेंशन में हम नेगेटिव कैसे ले लेते हैं, कंप्रेशन में पॉजिटिव कैसे ले लेते हैं। तो इसको मैंने विद एग्जाम्पल आप लोगों को प्रूफ कर दिया है। नेक्स्ट देखो जो हमारा टॉपिक है वो है first law of thermodynamics. Next हम डिस्कस करेंगे first law of thermodynamics. First law of thermodynamics, ये इसको मैं शॉर्ट में आपसे FLOT लिख दे करूँगा, ठीक है, फ्लोट लिख दे करूँगा, तो वहाँ से आप समझ लेना कि फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडाइनमिक्स की बात हो रही है। अब ये फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडाइनमिक्स हमें बोलता क्या है, ठीक है। इसकी जो स्टेटमेंट है पहली होती है ये law of conservation of energy को बताता है कि एनर्जी ना ही क्रिएट की जा सकती है ना ही डिस्ट्रॉय की जा सकती है। हम एनर्जी को एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म के अंदर क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। ये पहला स्टेटमेंट होता है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडाइनमिक्स का। बट इसका जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है, यहाँ से हमारे एग्जाम में क्या बनते हैं, क्वेश्चन बनते हैं।
तो इसका जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन होता है वो होता है डेल्टा यू। यहाँ पे उन्होंने इंटरनल एनर्जी की बात की है। अभी इंटरनल एनर्जी क्या होती है? इंटरनल एनर्जी एक सिस्टम के अंदर प्रेजेंट जितनी भी एनर्जी फॉर्म्स होती हैं, एक सिस्टम के अंदर प्रेजेंट जितनी भी एनर्जी की फॉर्म्स होती हैं उनको हम बोलते हैं क्या, उनके सम को हम क्या बोलते हैं, इंटरनल एनर्जी बोलते हैं। जितनी भी फॉर्म्स प्रेजेंट होंगी, ठीक है ना, एक सिस्टम में जितनी भी एनर्जी टर्म्स प्रेजेंट होंगी उनके सम को हम क्या बोलते हैं, इंटरनल एनर्जी बोलते हैं। बस इतना सा आपको पता होना चाहिए। अब मेन चीज़ क्या है, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स के अकॉर्डिंग जो इंटरनल एनर्जी है, इंटरनल एनर्जी में हम कभी भी एब्सोल्यूट वैल्यू नहीं निकालते, इंटरनल एनर्जी चेंज निकालते हैं। तो जो इसका वैल्यू होता है वो होता है Q plus W। तो यहाँ पे आपको टर्म्स का मीनिंग पता होना चाहिए। डेल्टा U क्या होता है, Internal energy change, internal energy change. Q क्या होता है आपके पास, हीट। W क्या होता है, वर्क। बट इस फॉर्मूला को जब भी यूज़ करना है आपने विद साइन करना है, ठीक है ना, use each value with sign, ठीक है, ये वाली बात ध्यान रखनी है। जब भी ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है, use each value with sign convention. अगर आपको क्वेश्चन में बोला गया वर्क डन बाय सिस्टम, आपको बोला गया क्वेश्चन में work done by system is 50 kilo joule, तो आपको बोला गया work done by system, work done by system क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो आपने जो फॉर्मूला में वैल्यू पुट करनी है वो -50 किलो जूल पुट करनी है, ठीक है। तो आपने जब भी यूज़ करना है ये वाला फॉर्मूला विद साइन कन्वेंशन he use करना है। साइन कन्वेंशन क्या होती है ये आपको अभी मैंने सिखाया है। तो जब भी ये फॉर्मूला यूज़ करना है विद साइन कन्वेंशन करना है, और इस एक्सप्रेशन को हम बोलते हैं क्या, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। हम इंटरनल एनर्जी की एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकाल सकते, हम जो इंटरनल एनर्जी है उसका चेंज निकालते हैं जो किसके इक्वल होता है, Q plus W के इक्वल होता है। इसी को हम बोलते हैं क्या, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। इस फॉर्मूला के बेस्ड हम कुछ क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते हैं, तब हमें क्लैरिटी होगा। ये दो क्वेश्चन है, आप लोग खुद से ट्राई करो। ये दोनों क्वेश्चंस को आपने खुद से ट्राई करना है, तब आप लोग का कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा। तो एक बार ट्राई कर लो वीडियो को पॉज करके। I hope आप लोगों ने ट्राई किए होंगे। देखो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आपको कैलकुलेट करना है डेल्टा यू। ये आपको डेल्टा यू कैलकुलेट करना है if system absorb, ठीक है, सिस्टम ने अब्जॉर्ब किया भाई heat, heat absorb by system क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो क्यू कितना हो जाएगा, +10 kilo joule. And does 5 kilo joule of work. मतलब सिस्टम ने 10 किलो जूल एनर्जी अब्जॉर्ब किया और 5 किलो जूल का क्या कर दिया, काम कर दिया, ठीक है। डज 5 किलो जूल वर्क, मतलब सिस्टम ने काम किया, सिस्टम ने काम किया तो सिस्टम खुश होगा? नहीं होगा। तो यहाँ पे जो वर्क की वैल्यू है वो कितनी लेंगे, -5 kilo joule, because work is done by system. तो यहाँ पे हमारे पास डेल्टा यू क्या होता है, Q plus W। Q कितना है 10 किलो जूल और W कितना है -5 किलो जूल। क्लियर है। तो इसको सॉल्व करा, हमारा जो फाइनल आंसर आया वो आएगा 5 किलो जूल। तो आप लोगों ने ध्यान रखना है जब भी first law of thermodynamics use करना है तो जो फॉर्मूलाज हैं उनको विद साइन he put करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा मैंने और ट्विस्ट कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप कैसे सॉल्व करोगे। ये फाइंड the delta U, आपको डेल्टा you find out करना है। If surrounding absorb 5 kilo joule of heat, surrounding भाई सराउंडिंग ने 5 किलो जूल हीट अब्जॉर्ब किया तो मतलब सिस्टम ने रिलीज किया होगा तभी सराउंडिंग ने अब्जॉर्ब किया होगा। तो इस लाइन का मतलब क्या है, surrounding release 5 kilo joule energy या surrounding release sorry system release 5 kilo joule energy. तो सराउंड सिस्टम के रिस्पेक्ट में क्या होगा, system release 5 kilo joule energy. अगर सराउंडिंग ने अब्जॉर्ब किया तो सिस्टम ने रिलीज की होगी, तो इसके रिस्पेक्ट में सिस्टम ने अगर रिलीज किया हीट तो क्यू की वैल्यू क्या आएगी, -5 kilo joule, because heat lost by system क्या होता है, नेगेटिव होता है। And work done by surrounding, अब सराउंडिंग ने वर्क किया तो वर्क किसके ऊपर किया होगा, सराउंडिंग ने वर्क किया, work done by system, sorry work done by surrounding. तो वर्क डन बाय सराउंडिंग है तो सराउंडिंग किसके ऊपर वर्क करेगा, सिस्टम के ऊपर। मतलब इसको हम बोलेंगे work done on system, work done on system. अगर सराउंडिंग ने वर्क किया है तो सिस्टम के ऊपर किया है, तो इस लाइन का क्या मीनिंग हो गया, वर्क डन ऑन सिस्टम। और वर्क डन ऑन सिस्टम क्या होता है, पॉजिटिव। तो यहाँ पे वर्क कितना रहेगा, प्लस 570 किलो जूल। तो यहाँ अगर हम डेल्टा यू की वैल्यू निकालें तो वो होते है क्यू प्लस डब्ल्यू। क्यू कितना है, -5 किलो जूल प्लस वर्क कितना है, 570 किलो जूल। इसको सॉल्व करेंगे हमारा आंसर आएगा 565 किलो जूल। तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं on the basis of first law of thermodynamics. इसके बाद नेक्स्ट देखो स्टूडेंट्स, कुछ हमें एक्सप्रेशंस और पढ़ने हैं। ये आप लोग को मैं वर्क का एक जनरल फार्मूला बताता हूँ। जो वर्क का एक फार्मूला होता है -P external into dV, ठीक है। ये हमारे पास एक फार्मूला होता है -P external into dV, ठीक है। यहाँ पे हम डाल देते हैं इंटीग्रेशन का साइन, ठीक है। ये हमारे पास वर्क का एक फार्मूला होता है। अब इसी फार्मूला को थोड़ा सा हमने मॉडिफाई करना है।
तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, work is equal to minus P external V2 minus V1, इस फॉर्म में भी लिखा जा सकता है। अब उसके बाद देखो हमारे पास दो तरह के प्रोसेस होते हैं। ये जो प्रोसेस होते हैं दो तरह के होते हैं, एक होता है रिवर्सिबल प्रोसेस और एक होता है हमारे पास इरिवर्सिबल प्रोसेस। इरिवर्सिबल प्रोसेस तो रिवर्सिबल के केस में और इरिवर्सिबल के केस में क्या डिफरेंस है वही समझना है। जो रिवर्सिबल प्रोसेस होते हैं वो काफ़ी स्लो प्रोसेस होते हैं, जो रिवर्सिबल प्रोसेस होते हैं वो स्लो प्रोसेस होते हैं, और जो हमारे पास इरिवर्सिबल प्रोसेस होते हैं वो क्या होते हैं, काफ़ी फास्ट प्रोसेस होते हैं। अब जो हमारे पास इरिवर्सिबल प्रोसेस है उनके लिए वर्क का एक ही फॉर्मूला होता है, work is equal to minus P external into dV। तो इरिवर्सिबल प्रोसेस के लिए सिर्फ एक ही फॉर्मूला वैलिड होता है, work is equal to minus P external into dV। या इसी को मॉडिफाई करके हम लिख सकते हैं minus P external into V2 minus V1। बस इतना सा हमने याद रखना है रिगार्डिंग इरिवर्सिबल प्रोसेस। अब देखो हमें कैसे पता चलेगा कोई प्रोसेस रिवर्सिबल है या इरिवर्सिबल है। तो इरिवर्सिबल प्रोसेस की पहचान क्या होती है, क्वेश्चन में मेंशन होता है word against constant pressure, against constant pressure. जब भी ये लाइन लिखी मिल जाए तब समझ लेना जो प्रोसेस है वो क्या होगा, हमारे पास इरिवर्सिबल प्रोसेस होगा, और उस केस में हमने ये वाला फॉर्मूला क्या कर देना है, अप्लाई कर देना है। अगर हमारे पास रिवर्सिबल प्रोसेस होगा तो वो लिख देगा रिवर्सिबली हमने एक्सपेंड किया या रिवर्सिबली हमने कंप्रेस किया। क्लियर है। अब इसके केस में हमने क्या करने होते हैं, फॉर्मूलाज को डिडक्ट करना होता है, कौन कौन से फॉर्मूलाज हमें याद रखने हैं। तो रिवर्सिबल के केस में हमारे पास काफ़ी सारे केस आएंगे, तो वन बाय वन उनको डिस्कस करते हैं। सबसे जो इंपॉर्टेंट होता है रिवर्सिबल आइसोथर्मल। ये क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन होगा reversible isothermal process, reversible isothermal process. ठीक है, इस केस में हमें फॉर्मूला एक याद करना पड़ेगा। देखो इरिवर्सिबल का तो एक ही फॉर्मूला है, रिवर्सिबल के केस में हमें याद करना पड़ेगा, सिर्फ एक फॉर्मूला याद कर लो, बाकी सब आप यहीं से बना सकते हो। तो वर्क का फॉर्मूला होता है -2.303 लॉग, या पहले NRT लगा लो, -2.303 nRT log V2 over V1, ये final volume over initial volume. बस एक फॉर्मूला याद करना है, बाकी सारी फॉर्म इसकी यहीं से बन जाएगी। ये वाला फॉर्मूला आपको याद रखना है। यहाँ पे n moles होते हैं, N moles होते हैं, ठीक है। आर क्या होता है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की वैल्यू होती है 8.314 जूल पर मोल केल्विन। अगर प्रेशर में लेनी है तो 0.0821 एटमॉस्फेयर लीटर पर मोल केल्विन। उसके अलावा V2 final volume होता है, V1 initial volume. ये T क्या होता है, टेम्परेचर होता है जिसको हमने केल्विन के अंदर लेना होता है। अब देखो इसी फॉर्मूला को हम कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं। जो हमारे पास आइसोथर्मल होता है उसमें टेम्परेचर कांस्टेंट होता है। अगर हमारे पास टेम्परेचर कांस्टेंट होगा तो यहाँ पे लगता है बॉयल्स लॉ, टेम्परेचर कांस्टेंट पे बॉयल्स लॉ लगता है। बॉयल्स लॉ क्या बोलता है हमें, जो P1 V1 होता है वो P2 V2 के इक्वल होता है। तो यहाँ से P1 over P2 किसके इक्वल आ जाएगा, V2 over V1। मतलब इस वाले फॉर्मूला में हम V2 by V1 को P1 over P2 भी लिख सकते हैं। इस तरह की मॉडिफिकेशन हो सकती है। और क्या मॉडिफिकेशन हो सकती है, कई बार वो log V1 over V2 दे देगा, लॉग के अंदर टर्म्स को अपोजिट कर देगा, तो बाहर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव साइन आ जाएगा। तो कई सारी फॉर्म्स बन जाती है, कई सारे फॉर्मूलाज बनते हैं इस पर्टिकुलर प्रोसेस के। बट हमें एक फार्मूला याद कर लेना है बस, इसी से हमारा क्या हो जाएगा, काम हो जाएगा। अगर इसको प्रेशर में कन्वर्ट करना है तो V2 over V1 को P1 over P2 लिख दो, तो वर्क क्या आ जाएगा, -2.303 nRT log P1 by P2। ये फार्मूला याद कर लो बस। आप लोगों ने रिवर्सिबल आइसोथर्मल यही केस पूछा जाएगा आपके एग्जाम में, इसके अलावा कोई नहीं पूछा जाएगा, ये यही वाला केस पूछा जाएगा। तो आपने ये वाला फॉर्मूला क्या रखना है, डायरेक्टली याद रखना है। नेक्स्ट देखो हमारे पास एक क्वेश्चन लिखा है मैंने आपके लिए। ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, 2 mole of an ideal gas is expanded reversibly. ये एक्सपेंड कर दिया reversibly from 1 litre to 10 litre at 227 degree Celsius. मतलब एक फिक्स टेम्परेचर आपको दे दिया, तो ये कौन सा प्रोसेस हो जाएगा, रिवर्सिबली बोल दिया, रिवर्सिबल, एक फिक्स टेम्परेचर दिया है तो रिवर्सिबल आइसोथर्मल हो जाएगा। तो हमने फॉर्मूला कौन सा लगाना है, ये वाला एक फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। हमने फॉर्मूला लगाया, एन कितना दिया, मोल्स कितने दिए, 2 मोल्स दिए। आर की वैल्यू क्या होगी, अगर हमने आंसर जूल में निकालना है तो 8.314 ले लेंगे, तो हमारा आंसर जूल में आ जाएगा, इंटू टेम्परेचर 227 डिग्री सेल्सियस। इसको कैल्विन में कन्वर्ट करना मत भूलना, इसके अंदर 273 को ऐड कर दो तो ये बन जाएगा हमारे पास 500 केल्विन। ये कितना बन जाएगा हमारे पास, 500 केल्विन बन जाएगा, into 500 log final volume कितना 10, इनिशियल वॉल्यूम कितना 1, तो 10 बाई 1 कितना हो जाएगा 10, लॉग 10 कितना होता है 1, तो आंसर क्या आ जाएगा वर्क का -2.303 इंटू 2 इंटू 8.314 इंटू 500। इस वैल्यू को सॉल्व कर लेना, जूल के अंदर क्या आ जाएगा आपका जो फाइनल आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पे वर्क क्या आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है। ये वर्क नेगेटिव आने का क्या मतलब है कि हमारे पास जो वर्क डन किसने किया है, वर्क डन बाय सिस्टम है। तो मैंने आपको बताया ही था अभी अभी कि जो हमारे पास एक्सपेंशन का वर्क होता है वो नेगेटिव होता है। तो हमें यहाँ से क्लियरली मेंशन भी हो रहा है कि 1 लीटर से 10 लीटर गया है, तो वॉल्यूम बढ़ा है मतलब एक्सपेंशन हुआ है, एक्सपेंशन का वर्क नेगेटिव होता है। तो ये हमारा फाइनल आंसर से भी क्लियर हो रहा है। आपको क्वेश्चन पढ़ते ही क्लियर हो जाना चाहिए था कि वर्क हमारा नेगेटिव आएगा, क्योंकि यहाँ पे हमारा क्या हुआ है, एक्सपेंशन हुआ है। तो वैसे भी हमने जब सॉल्व किया नेगेटिव आया। तो अगर बाई चांस दो ऑप्शन ऐसे हो जिनमें पॉजिटिव साइन दिया हो, वैसे ही हम क्या कर सकते हैं, उनको काट सकते थे। इस तरह आपने देखना है, जब भी एक्सपेंशन होगा वर्क नेगेटिव आएगा, कंप्रेशन होगा वर्क हमारा पॉजिटिव आएगा। और ये वाला फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोगों ने डेफिनेटली एक दो बार लिख के प्रैक्टिस करना है। उसके बाद देखो ये वाले फॉर्मूलाज मैंने लिख दिए आप लोग के लिए, याद कर लेना इनको, लेकिन इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद देखो अब मुझे एक टर्म समझानी है आपको, जिसको हम बोलते हैं हीट कैपेसिटी। देखो हीट कैपेसिटी का मीनिंग हम ऑलरेडी देख चुके हैं। हीट कैपेसिटी क्या होती है, इसको हम सी से रिप्रेजेंट करेंगे। और जो हीट कैपेसिटी होता है उसका मीनिंग होता है किसी बॉडी का टेम्परेचर हमने 1 डिग्री सेल्सियस से इंक्रीज़ करने के लिए जो हमें हीट देनी पड़ती है उसको हम बोलते हैं हीट कैपेसिटी। और जो हीट कैपेसिटी का फॉर्मूला होता है, कितनी हीट दी और कितना टेम्परेचर चेंज हुआ, तो इसी को हम बोलते हैं क्या, हीट कैपेसिटी। ये सिंपल सा फॉर्मूला होता है। क्यू यहाँ पे हीट गिवन होता है और डेल्टा टी क्या होता है, टेम्परेचर चेंज। ये वाला फॉर्मूला आप लोगों ने डायरेक्टली याद कर लेना है। बट ये वाली चीज़ इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है, हीट कैपेसिटी को हम दो कंडीशंस के ऊपर मेजर करते हैं। एक होती है heat capacity at constant volume, constant volume के ऊपर इसको मेजर करते हैं, और एक को हम मेजर करते हैं एट कांस्टेंट प्रेशर। ठीक है, एक को हम कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर क्या करते हैं, मेजर करते हैं। जब हीट कैपेसिटी को कि हमने कितना हीट देनी पड़े, ठीक है ना, उसको कांस्टेंट वॉल्यूम के ऊपर मेजर करते हैं तो उसको हम बोलते हैं सीवी, और कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर मेजर करते हैं उसको हम बोलते हैं सीपी। तो ये सीपी सीवी टर्म्स हैं जो हम इस चैप्टर के अंदर फ्रीक्वेंटली यूज़ करेंगे, इसलिए मैंने आपको समझा दिया कि हीट कैपेसिटी हम दो कंडीशंस के ऊपर मेजर करते हैं, एक होती है कांस्टेंट टेम्परेचर और एक होती है कांस्टेंट प्रेशर। जब constant volume and constant pressure, ये कांस्टेंट वॉल्यूम वाली सीवी होती है एंड कांस्टेंट प्रेशर वाली सीपी होती है।
इसके नेक्स्ट देखो हमारे पास नेक्स्ट क्या है, जो हमारे पास एक तो इंटरनल एनर्जी चेंज का फॉर्मूला था du का Q plus W, ये या delta U is equal to Q plus W, ये वाला हमने फॉर्मूला एक पढ़ लिया। अब जो डेल्टा U का मैं दूसरा फॉर्मूला बता रहा हूँ ये भी हमारे पास क्या होता है, इंपॉर्टेंट है। तो जो दूसरा फॉर्मूला है वो आप लोगों ने ऐसे याद करना है, जो du होता है, du बोल दो या डेल्टा U एक ही बात है, वो किसके इक्वल होता है, NCVdt। ये किसके इक्वल होता है, du is equal to NCVdt। तो इस लाइन का क्या मीनिंग हुआ हमारे पास, जो इंटरनल एनर्जी चेंज है, N यहाँ पे मोल्स हैं, CV क्या है, कांस्टेंट वॉल्यूम के ऊपर हीट कैपेसिटी, dt क्या है, टेम्परेचर चेंज है। अब देखो हमारे पास यहाँ से अगर हम एट कांस्टेंट वॉल्यूम ले लें, एट कांस्टेंट वॉल्यूम, ये पहले एक चीज़ और समझा देता हूँ आपको, तब ये वाला एक्सप्रेशन क्लियरली समझ आएगा आपको। जैसे हमारे पास क्या होता है, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडाइनमिक्स क्या बोलता है, du is equal to Q plus W। हमने अगर प्रोसेस आइसोकोरिक हो, आइसोकोरिक का क्या मीनिंग होता है, जब वॉल्यूम कांस्टेंट हो, वॉल्यूम कांस्टेंट हो तो वर्क कितना आता है, तो वर्क हमेशा जीरो होता है आइसोकोरिक प्रोसेस के लिए। मतलब जब वॉल्यूम कांस्टेंट होता है वर्क हमेशा जीरो आएगा, ठीक है, ये याद रखना। कैसे, वर्क का फॉर्मूला होता है minus P external into dV। अब अगर हमारे पास वॉल्यूम कांस्टेंट है तो वॉल्यूम में चेंज कितना आ जाएगा, जीरो। अगर वॉल्यूम चेंज जीरो आ गया तो वर्क भी कितना आ जाएगा, यहाँ पे dV zero हो गया तो पूरा एक्सप्रेशन जीरो हो गया ना। तो याद रख लेना, जब भी आइसोकोरिक प्रोसेस होगा उसमें जो हमारा वॉल्यूम होता है वो कांस्टेंट होता है और वर्क उस केस में जीरो होता है। अब देखो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडाइनमिक्स से अगर हमारा वॉल्यूम कांस्टेंट है, एट कांस्टेंट वॉल्यूम वर्क कितना हो जाएगा, जीरो। तो जो इंटरनल एनर्जी चेंज है वो किसके इक्वल आ जाएगा, हीट एक्सचेंज के इक्वल आ जाएगा एट कांस्टेंट वॉल्यूम। तो आप लोगों ने यहाँ से लाइन से इंपॉर्टेंट क्या इंटरप्रेट करना है कि जो हम हीट एक्सचेंज करते हैं किसी सिस्टम के दौरान, सिस्टम ने सराउंडिंग को हीट दिया या हीट लिया, कांस्टेंट वॉल्यूम के ऊपर जो हीट एक्सचेंज करते हैं वो उसकी इंटरनल एनर्जी के इक्वल होता है। ये इंपॉर्टेंट लाइन आपसे पूछा जा सकती है। The heat exchange at constant volume is its internal energy. तो ये वाली लाइन भी आपने ध्यान रखनी है। उसके बाद देखो ये वाला एक्सप्रेशन हमें क्लियर हो चुका है, du is equal to NCVdt। तो यहाँ से NCV किसके इक्वल आ जाएगा, dU by dt at constant V, क्योंकि हम वॉल्यूम कांस्टेंट मान के चलते हैं। तो ये वाले एक्सप्रेशन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। और du किसके इक्वल होता है, Q at constant volume. ठीक है, ये फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडाइनमिक्स से हमने ड्राइव किया है कि जो हीट एक्सचेंज होता है कांस्टेंट वॉल्यूम पे वो इंटरनल एनर्जी चेंज के इक्वल होता है। तो ये कुछ एक्सप्रेशन है जो आप लोगों को ध्यान रखने हैं। कई बार डायरेक्टली पूछ लेगा इनमें से कौन सा एक्सप्रेशन करेक्ट है, तो वहाँ पे आपको ये काम आएंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है, जो इंटरनल एनर्जी है dU is equal to NCV dt। N तो मोल्स होते हैं कांस्टेंट होते हैं, CV भी कांस्टेंट है, हीट कैपेसिटी। तो जो dt है मतलब जो इंटरनल एनर्जी है टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करती है सिर्फ। Internal energy is function of temperature only, function of temperature only, मतलब जो इंटरनल एनर्जी होती है सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। अगर टेम्परेचर जीरो कर देंगे तो इंटरनल एनर्जी भी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो if isothermal process, अगर आइसोथर्मल प्रोसेस हुआ तो उस केस में हमारे पास जो इंटरनल एनर्जी है dU वो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, because temperature constant हो जाएगा। टेम्परेचर कांस्टेंट हो गया तो इंटरनल एनर्जी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। इसके नेक्स्ट देखो हम देखते हैं concept of degree of freedom. ये डिग्री ऑफ फ्रीडम आप लोग को ध्यान रखनी है, डिग्री ऑफ फ्रीडम। ठीक है, इसको मैं शो करूंगा F से। ठीक है, आप लोग को सिर्फ याद करनी है डिग्री ऑफ फ्रीडम की तीन वैल्यूज़। कौन कौन से वैल्यू याद करने हैं आप लोग को। जैसे अगर हमारे पास कोई मोनोटॉमिक गैस होगी, जैसे सिंगल गैस होगी मोनोटॉमिक, आर्गन होगी, हीलियम अकेली एग्जिस्ट करती है उनके लिए। अगर कोई गैस डाई एटॉमिक होगी like H2 N2 diatomic gas होगी, डाई एटॉमिक, ठीक है, ये वाला केस हो गया हमारे पास डाई एटॉमिक, और ये हो गया मोनोटॉमिक के लिए। और उसके बाद आ जाएगा पॉलीएटॉमिक का केस। ये पॉलीएटॉमिक में दो केस आ जाएंगे। अगर हमारे पास स्ट्रक्चर लीनियर हुआ लाइक CO2, तो ये है तो पॉलीएटॉमिक, दो से ज़्यादा एटम्स हैं, बट ये फिर भी क्या है, लीनियर है। और दूसरा केस बन जाएगा नॉन लीनियर का, मतलब पॉलीएटॉमिक है एक से ज़्यादा बट नॉन लीनियर है लाइक SO2। तो इनकी डिग्री ऑफ फ्रीडम्स की वैल्यू आपको याद करनी है। कैसे करेंगे, तो मेरे साथ बोलिए 356। मेरे साथ कितना बोलना है आपने, 356। तो सबसे पहले में मोनोटॉमिक के केस में डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी होती है, 3। ये कैसे होते हैं वो सब पार्ट नहीं है। डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी होगी, 3। फिर डायटॉमिक के केस में 5, पॉलीटॉमिक के लीनियर के केस में भी कितनी आएगी, 5। पॉलीटॉमिक के लीनियर वाले केस में भी कितनी आएगी, 5 आएगी।
ठीक है ना। तो डायटोमिक बोल दो चाहे पॉलीएटॉमिक लीनियर, एक ही बात है। उसके बाद जो नॉन लीनियर वाला केस होता है इसमें डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी होती है, 6। ठीक है, ये पॉइंट याद रहेगा आपको, 356। ठीक है, 356, 356 याद करना है। 3 किस में होती है डिग्री ऑफ फ्रीडम, मोनोटॉमिक में। 5 किस में होती है, डायटोमिक में, as well as polyatomic linear में। 6 किस में होती है, पॉलीएटॉमिक नॉन लीनियर के अंदर। तो नेक्स्ट जो होता है हमारे पास, हम डिग्री ऑफ फ्रीडम से सीवी की वैल्यू निकाल सकते हैं। सीवी की वैल्यू, सीवी क्या थी, heat capacity at constant volume. तो सीवी की वैल्यू का फॉर्मूला होता है FR/2। F क्या है, degree of freedom, R/2। ठीक है, ऐसे हम याद कर सकते हैं। मतलब मोनोटॉमिक के लिए कितनी हो जाएगी, 3R/2 CV की वैल्यूज। इसके लिए कितनी हो जाएगी, 5R/2। इस केस में कितनी हो जाएगी, 5R/2। तो इस केस में कितनी हो जाएगी, 6R/2, मतलब 3R। ठीक है, ये हमारे पास किसकी वैल्यू होगी, सीवी की। अब हमारे पास दो इंपॉर्टेंट रिलेशंस होते हैं, एक होता है CP minus CV is equal to R। ठीक है, इसको हम बोलते हैं मेयर्स इक्वेशन। इसको क्या बोलते हैं, मेयर्स इक्वेशन। याद रख लो, डायरेक्ट पूछता है एग्जाम में। एक होता है CP over CV is equal to gamma, इसको हम बोलते हैं पॉइजन रेशो। इसको हम क्या बोलते हैं, पॉइजन रेशो बोलते हैं। तो रिलेशन याद करने हैं। अब अगर आपके पास सीवी की वैल्यू आ गई, अगर आपके पास सीवी की वैल्यू तो याद होगी, तो आपसे सीपी की वैल्यू पूछ सकता है। तो सीपी की वैल्यू क्या आएगी, CP is equal to R plus CV, मतलब इसमें आर ऐड कर देंगे। तो अगर हम आर ऐड करेंगे तो क्या बनेगी, 3R/2 में आर ऐड किया तो हमारे पास क्या बन जाएगा, 5R/2। तो यहाँ पे आ जाएगी 5R/2। ठीक है, डायटोमिक के केस में आ जाएगी 7R/2। ठीक है, इस केस में भी 7R/2 और इस केस में 4R। ठीक है, ये क्या हो जाएंगे हमारे पास CP की वैल्यूज़। और गामा निकालना हो पॉइजन रेशो, तो वो क्या होता है, CP over CV। ये आप लोग सॉल्व कर लेना। ये इस केस में आ जाएगी 1.66, इस केस में आ जाएगी हमारे पास 1.4, इस केस में भी 1.4 और इस केस में आ जाएगी 1.33। ये खुद सॉल्व करना तो आपको पता चल जाएगा ये हमारे पास वैल्यूज़ कैसे आई हैं। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम वाला जो इतना कॉम्प्लेक्स टॉपिक होता है, आप बस इतना सा याद कर लो, 356। ये 3 होता है लीनियर के केस में, सॉरी मोनोटॉमिक केस में, 5 होता है डायटोमिक एंड लीनियर के केस में, और 6 होता है ट्राईएटॉमिक नॉन लीनियर के केस में। ठीक है, और उसके बाद सीवी का एक फॉर्मूला याद करना पड़ेगा जो होता है FR/2। उसके बाद CP minus CV is equal to R and CP over CV is equal to gamma. ये दो तीन रिलेशंस हैं जो आप लोग को ध्यान रखने पड़ेंगे और गामा की वैल्यूज़ हम निकाल सकते हैं। तो अगर आपसे पूछ ले गामा ऑफ डायटोमिक, डायटोमिक के लिए गामा कितना होता है 1.4, अपने पास गामा ऑफ, ठीक है, non linear case, gamma of polyatomic non linear, तब हमारे पास क्या बन जाएगा 1.33। तो ये वैल्यूज़ आप लोग को याद होनी चाहिए, एग्जाम में डायरेक्ट पूछ सकता है। बाकी कैसे होती हैं, कैसे निकलती हैं, वो सब मैंने मेथड आपको करवा दिया। एक बार खुद से लिख के देखना, ये वाला टॉपिक आप लोग को डेफिनेटली समझ आ जाएगा। इसके बाद देखो नेक्स्ट जो टर्म हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है इंथैल्पी। ठीक है, हमने इंटरनल एनर्जी को पूरा पढ़ा, ये वर्क को पढ़ा अच्छे से। अब जो नेक्स्ट हम डिस्कस करने जा रहे हैं इसको हम बोलते हैं इंथैल्पी। ठीक है, इंथैल्पी से पहले एक टॉपिक और बताना है मुझे। जैसे अगर हमारे पास आइसोथर्मल प्रोसेस होता है, ये आइसोथर्मल प्रोसेस होगा कोई, ठीक है, तो आइसोथर्मल के लिए देखो delta U is equal to Q plus W, क्योंकि जो इंटरनल एनर्जी है वो टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। आइसोथर्मल के केस में टेम्परेचर क्या हो गया कांस्टेंट, मतलब चेंज इन टेम्परेचर क्या हो गया जीरो, तो इंटरनल एनर्जी भी क्या हो जाएगी जीरो, तो Q plus W। तो जो वर्क आएगा वो किसके इक्वल आ जाएगा माइनस Q। मतलब अगर आपसे पूछ लिया जाए वर्क तो आप निकाल सकते हो आइसोथर्मल के लिए, आइसोथर्मल के लिए वर्क का क्या फॉर्मूला होता है -2.303 nRT log final volume divide by initial volume. अब जो आपको Q निकालनी हो, हीट निकालनी हो, तो जस्ट इसका क्या कर देना ऑपोजिट, तो नेगेटिव में आ जाएगा ना, तो नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, तो Q is equal to 2.303 nRT log V final over V initial. तो ये वाला रिलेशन आपके पास क्या हो जाएगा, फॉर्म हो जाएगा। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा इंथैल्पी। देखो इंथैल्पी क्या होती है, इसको हम H से रिप्रेजेंट करते हैं। इंथैल्पी किसी सिस्टम का हीट कंटेंट बताता है कि उसके पास कितनी हीट है। उसके अलावा ये स्टेट फंक्शन होता है, ये टेम्परेचर एंड प्रेशर के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। उसके अलावा depends upon nature of chemical substance, तो ये सब होता है। उसका जो H का मैथमेटिकल एक्सप्रेशन होता है H is equal to U plus PV, ये आप लोग को याद ही करना पड़ेगा, ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन होता है। यहाँ पे H enthalpy, U internal energy, P pressure and V volume होता है। अगर हम चेंज निकालें तो डेल्टा H किसके इक्वल आ जाएगा, delta U plus delta PV। हमने चेंज निकाले इनमें, तो डेल्टा H किसके इक्वल आ जाएगा, delta U plus change in PV। कैसे निकालेंगे, P को कांस्टेंट रख लो, V में चेंज निकालो, फिर V को कांस्टेंट रख लो, P में चेंज निकालो। इस तरह से हम क्या निकाल सकते हैं, चेंज निकाल सकते हैं। उसके बाद अगर हम एट कांस्टेंट प्रेशर देखें, एट कांस्टेंट प्रेशर हमने प्रेशर को कांस्टेंट कर दिया तो डेल्टा P क्या हो जाएगा, जीरो, चेंज इन प्रेशर। तो यहाँ पे डेल्टा P अगर जीरो हो जाएगा तो ये वाला पूरा टर्म जीरो, तो डेल्टा H का एक्सप्रेशन क्या आएगा, delta U plus P delta V। तो डेल्टा H का क्या एक्सप्रेशन आ गया हमारे पास, delta U plus P delta V।
नेक्स्ट देखो हमारे पास, ठीक है, इसी रिलेशन को मैं आगे यूज़ करता हूँ, ये वाले रिलेशन को। यहाँ पे एक और फॉर्मूला मुझे बताना है आप लोग को, delta H is equal to delta U plus delta PV मैंने लिख रखा है। अब देखो हमारे पास PV क्या होता है, NRT के इक्वल होता है, आइडियल गैस इक्वेशन। अब चेंज इन PV किसके इक्वल आ जाएगा, change in number of moles into RT। तो ये वाला भी हमारे पास क्या बन जाता है, फॉर्मूला बन जाता है। तो यहाँ पे डेल्टा एच किसके इक्वल आ जाएगा, delta U plus delta NG RT। ठीक है, देखो ये वाला फॉर्मूला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर में भी आ रखा है इससे क्वेश्चन और नेक्स्ट टाइम भी आ सकता है। तो ये वाला फॉर्मूला भी आपको याद करना है, delta H is equal to delta U plus delta NG RT। अब इसका क्या यूज़ होगा वो मैं आपको समझाऊंगा। देखो ये वाला कर रखा है इन्होंने, यहाँ पे मैंने शो भी कर रखा है स्लाइड के थ्रू, ठीक है। हाँ देखो अब हमारे पास जो रिलेशन आ गया delta H is equal to delta U plus delta NG RT। तो यहाँ से आपसे पूछता है difference delta H minus delta U का, वो किसके इक्वल आ जाएगा, डेल्टा NG RT के। तो ये वाला एक्सप्रेशन इंपॉर्टेंट है। मैं आपसे बोलूँ find expression of delta H minus delta U, delta H minus delta U for following reaction. Reaction क्या गिवन है आपको, N2 plus 3H2 giving 2NH3। आपको वैल्यू क्या निकालनी है, delta H minus delta U की। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, delta H minus delta U is equal to delta NGRT। तो यहाँ पे आपको डेल्टा NG निकालना है बस। डेल्टा NG कैसे निकालते हैं, जो प्रोडक्ट के गैसेस मोल्स होते हैं, गैसेस लेने होते हैं हमेशा। प्रोडक्ट्स में कितने गैसेस मोल्स हैं, 2, रिएक्टेंट में कितने हैं, 3 यहाँ पे हैं, एक यहाँ पे, टोटल 4 हैं। तो प्रोडक्ट से रिएक्टेंट माइनस करना होता है, जैसे यहाँ पे करके दिखाया उन्होंने, प्रोडक्ट में 2 हैं, रिएक्टेंट में कितने हैं, टोटल 4 है, तो 2 माइनस 4 माइनस 2, तो डेल्टा NG की वैल्यू इस केस में कितनी आ जाएगी, -2 आ जाएगी। तो delta H minus delta U is equal to -2 RT। ठीक है, इस तरह का हमारे पास क्या बन जाएगा, ऑप्शन बन जाएगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में फ्रेम हो सकता है। ये पहले हुआ है तो नेक्स्ट टाइम भी हो सकता है। इसके बाद लास्ट पॉइंट है आज के सेशन का, ठीक है, बाकी का थर्मोडायनेमिक्स का पार्ट, ये फर्स्ट लॉ ऑलमोस्ट हमारा कवर हो चुका है। ठीक है, सेकंड लॉ में हम इंट्रोपी का आइडिया लेंगे, तो नेक्स्ट लेक्चर में ले लेंगे। जो मेजर पोर्शन था फॉर्मूलाज वाला वो हमने आज डिस्कस किया है। तो आप लोग बस आज थोड़े से ज़्यादा फार्मूला हो गए ये, because thermodynamics topic ही ऐसा होता है। बट एक तो रिवाइज करना, मैं नेक्स्ट सेक्शन में आपको क्वेश्चन के साथ साथ जो सेकंड लॉ वाला पार्ट कंप्लीट करवा दूंगा। तो यहाँ पे देखो ये वाला हमारे पास एक्सप्रेशन होता है। तो यहाँ पे तीन केस बनते हैं। अगर डेल्टा एन जी जीरो हो जाए तो डेल्टा एच डेल्टा यू के इक्वल हो जाएगा। अगर डेल्टा एन जी नेगेटिव हो जाए, ये वाली वैल्यू नेगेटिव हो जाए, क्लियर है, तो हमारे पास जो डेल्टा यू की वैल्यू क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी, ठीक है ना। डेल्टा यू की वैल्यू बड़ी हो जाएगी because delta H क्या है, डेल्टा यू से कुछ कम होके आ रहा है ना, डेल्टा एच डेल्टा यू से कुछ कम होके आ रहा है तो डेल्टा एच छोटा हो गया, डेल्टा यू हमारे पास बड़ा हो गया। और अगर डेल्टा एन जी पॉजिटिव होगा तो delta H greater than delta U होगा। तो ये तीन केस की बेस्ड भी आपसे क्वेश्चन फ्रेम कर सकते हैं। तो ये वाला टॉपिक मैं यहीं पे वाइंड अप कर रहा हूँ फिलहाल के लिए। ऑलमोस्ट हमारा फर्स्ट लॉ तक को कंप्लीट हो चुका है, बस सेकंड लॉ में हमने इंट्रोपी को डिस्कस करना है और क्वेश्चंस की क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है। तो आज के सेशन के अंदर हमने फर्स्ट लॉ तक कंप्लीट डिस्कस किया है, जितने भी फार्मूलाज हैं इंट्रोपी को छोड़ के हमने सारे ही डिस्कस किए हैं। बस आप लोगों ने एक दो बार इन फार्मूलाज को लिखकर प्रैक्टिस जरूर करना है। I hope आप लोग को ये सेशन क्लियर होगा। Thank you for watching this video. और जिन भी स्टूडेंट्स ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर सकते हैं, because limited time है आपके HTET के एग्ज़ाम में, तो तब तक आप लोगों ने प्रॉपर जमकर पढ़ना है, ठीक है ना। 15 से 20 दिन में अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हो किसी भी एग्ज़ाम के लिए, ये लास्ट के 15 से 20 दिन होते हैं यही जमकर पढ़ना होता है। डेली 12 से 13 घंटे आप लगा सकते हो अभी, because exam पास है तो 12-13 घंटे बनते हैं कि आप डेली सी पढ़ोगे। Thank you for watching this video.